लोगों का खेत ही खेत दिखाई दे रहे होंगे। करनाल में कई जगह पर वर्तमान में ऐसे ही खेत हैं, लेकिन 2025 मास्टर प्लान जो आएगा उसमें करनाल में खेतों की जगह बड़े बड़े फ्लैट्स में शिफ्ट कर दी जाएगी और करनाल को एक नई डेवलपमेंट देने का काम ये एरिया करेंगे। वेयर हाउसिंग एंड स्टोरेज के लिए इस नाले या नहर के पास और मैन जीटी रोड के पास इस एरिया को बीच में रखा गया है। ये जीटी रोड और नाले जो कि शुगर मिल साइड में नाला पड़ता है, इनके बीच का आपको समझाने का हम काम कर रहे हैं। इस नमस्कार, capital news India चैनल पर आपका स्वागत है। समाचारों की इस कड़ी में आप आप लोगों को Karnal Master Plan समझाने वाले हैं। करनाल के कई जगह से मैसेज आए थे कि करनाल काफ़ी डेवलप हो चुका है, तो करनाल का आगे क्या भविष्य प्लान होगा। तो cm city karnal का भविष्य प्लान बहुत तेज़ी से आगे बढ़ने वाला है। जैसे आप, आप दिल्ली साइड से अगर करनाल साइड की जाते हैं तो आप लोगों को दिखाई देने को पड़ता है कि करनाल में रोड काफ़ी बेहतरीन है, सुविधाएं काफ़ी ज़्यादा हैं, अनेक फ्लैट्स की सुविधा करनाल में आ चुकी है। फ्लैट और भी भविष्य में और भी आने वाले हैं। नई नई रेजिडेंसी के लिए नई नई जो सोसाइटी अथॉरिटी होती है वे करनाल में अप्लाई कर रही है। तो करनाल का एक एरिया अब भी डेवलप होने वाला है, उसका मास्टर प्लान हम आप लोगों के सामने लेकर आए। ये जो पेजों की सीरीज़ देख रहे हैं, इन पेजों की सीरीज़ का बता दूं, इन ये जो पेजों की पूरी फाइल होती है इसमें लिखा रहता है कि करनाल में कहाँ पर क्या है, क्या कितने स्कूल हैं, कितना रिकॉर्ड है, कितने नहर हैं, कितने नाले हैं, कितने कॉलेजेस हैं, कितनी फ्लैट्स हैं, कितनी मतलब चीज़ सारी ब्रीफली चीज़ें रहती हैं। आसपास के गांव का पूरा डाटा इसमें तैयार रहता है, कौन कौन से गांव से क्या क्या होने वाला हो, सभी सभी चीज़ें इसमें तैयार रहती हैं। तो कर, सबसे पहले करनाल का मैप आप लोगों को दिखाने का काम करता हूँ। Karnal Master Plan का ये मैप हमने निकाला है। ये मैप आप लोगों को बारीकी से दिखाई दे रहा हो, जूम के माध्यम से आप देख सकते हैं इस मैप को। ये मैप दिखाई दे रहा है, Karnal Master Plan का मैप है। Karnal Master Plan को बारीकी से समझाने का काम करेंगे। तो सबसे पहले Karnal Master Plan को ही मैं बता दूँ कि करनाल में क्या क्या चीज़ें हैं। करनाल में अनेक सेक्टर हैं, कंट्रोल्ड एरिया सेकंड करनाल के नए एरिया को घोषित किया गया है और फाइनल डेवलपमेंट प्लान फॉर 2025 AD control area 1, 2 and additional control area 3, 4 and 5 under section five by seven act forty one one nine six three के अंडर इस मैप को बनाने का काम किया गया है। और यह मैप जैसे drawn by B K Madan J D द्वारा, checked by Vijendra Hooda S D, planning assistant Vijendra Singh, town planner S K Punia and senior town planner Panchkula द्वारा, department of town country planning Haryana द्वारा ये नक्शा ऑफिशियल नक्शा है। इस मैप को वीडियो के अंत में समझाया जाएगा, तो उससे पहले बारीकी से सुन लीजिए क्या क्या होने वाला है। जैसे करनाल में, करनाल में को जो मुख्य रूप से गांव है, जैसे विलेज कुंजपुरा, कुंजपुरा गांव से जो नहर ऊपर की तरफ जाती है वहाँ का एरिया डेवलप होना अभी बचा हुआ है, वो एरिया पूरा डेवलप होगा। इससे आगे शुगर मिल की साइड जो मेरठ वाला रोड जाता है वहाँ का एरिया, इससे अलग बात करें तो रनवर गांव, इससे अलग विलेज गंज गंजाखेड़ी गांव, शेखुपुरा विलेज सोहाना, रसूलपुर विलेज खेड़का, विलेज छपरा, विलेज कलवाहेड़ी, इससे अलावा करवन Karnal avenue club air strip, जो करनाल एयर स्ट्रिप है उस साइड का एरिया अभी काफ़ी बचा हुआ है, वो डेवलप होना है। इससे अलावा विलेज दानियलपुर, मुख्य रूप से बात करें village Indri side, village सा, Saludu, village Jhanjhori, village Daultagarh, village Bakanpur, village Dabri, village Gogipur, village Chirao, मुख्य रूप से ये कई गांव हैं जो मुख्य रूप डेवलप होने वाले हैं। इनमें कई चीज़ें और आने वाली हैं। तो मास्टर प्लान में मैप आपको अंत में समझाया जाएगा। एक बार सुन लीजिए करनाल फ्यूचर प्लान में क्या क्या आने वाला है। करनाल फ्यूचर प्लान में नए नए फ्लैट्स आने वाले हैं, नई नई जैसे बड़ी बड़ी जो कंपनियां होती हैं, बड़ी बड़ी फर्म होती हैं, करनाल में नए नए हाउसिंग फ्लैट बनाने का काम कर रहे हैं। लोग दिल्ली की भरी भीड़ भाड़ से काफ़ी तंग होकर, दिल्ली जैसे शहरों की भीड़ भाड़ से तंग होकर एक शांति प्रिय इलाके में अपनी जगह लेना पसंद करते हैं। ऐतिहासिक शहर करनाल आजकल नए डेवलपमेंट शहर के रूप में भी विकसित हो रहा है, तो लोग वहाँ पर भागने में काफ़ी इंटरेस्टेड हैं और वहाँ पर भागने का काफ़ी प्रयास कर रहे हैं और वहाँ पर रहना भी चाहते हैं। तो बात की जाए करनाल में क्या आएगा, रेजिडेंशियल सेक्टर कटेंगे करनाल में। सौ नंबर जितना भी दिखाई दिया रेजिडेंशियल सेक्टर के लिए होगा। Retail trade, wholesale trade, mandis, housing storage, public institute provide residential और मुख्य रूप से cinema, service industry, light industry, extensive industry, transport, railway yard, water supply installation plant, gas installation, gas works, solid waste management, government secretariat, administrative office, sports ground, park, cinema, water bodies, agriculture land. ध्यान दीजिए, करनाल में जो एग्रीकल्चर लैंड 800 नंबर शो की गई उसमें भी कुछ खास चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलेंगी, जिनमें market garden, orchard and nurseries, land under staple crops, grazing and land pasture, forest land, marshy land, barren land, land under water, dairy farming के लिए रहेगा। इसके अलावा 900 नंबर भी करनाल में दिया गया है, जो मुख्य रूप से नॉन कन्फर्टिंग यूज के लिए extending industry building with agriculture zone, exciting industry public semi public building without residential commercial zone और हज़ार number special zone, sector number and sector density PPH के लिए रखा गया है। अब बारी बात करते हैं करनाल करनाल इतिहास से लेकर वर्तमान और वर्तमान से भविष्य तक की हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले करनाल को कर्ण की नगरी कहा जाता है। महाभारत महाभारत काल से करनाल एक नगर के रूप में रहा है। कर्ण बोला जाता है कि करनाल को कर्ण ने बसाने का काम किया। इसके बाद दिल्ली महाराजा आनंदपाल तमर आनंदपाल तोमर ने भी इस एरिया में अपनी डेंसिटी को बनाए रखा। इसके बाद नादिर शाह जैसे लोगों ने जो राजा हुए हैं उन्होंने भी करनाल में अपनी आधिपत्य को स्थापित किया और अंत में गजपत सिंह जींद स्टेट के राजा ने भी करनाल में अपना राज स्थापित किया। इसके बाद बात करते हैं करनाल में अंग्रेज़ों का भी राज आया। अंग्रेज़ों की जैसे छावनी भी करनाल रही है। वहाँ पर एक बीमारी आई थी जिसके कारण इस छावनी को शिफ्ट करके अम्बाला शिफ्ट कर दिया गया था। बात करते हैं करनाल में NDRI, national dairy research institute, जो विश्व की बड़ी डेयरियों में शुमार है और यहाँ पर पूरे एरिया में कई कई एकड़ में एनडीआरआई मैप के माध्यम से भी दिखाने का काम करूँगा कहाँ से कहाँ तक फैली और अनेक जॉब लोगों को और अनेक प्रकार के सुविधाएं मुहैया कराने का काम एनडीआरआई करती है। इससे आगे बात की जाए कल्पना चावला कौन थी। कल्पना चावला करनाल के इतिहास में करनाल के इतिहास में कल्पना चावला एक ऐसी पहली भारतीय महिला थी जो अंतरिक्ष में गई थी और जैसे वापस लौटते समय उनका आकस्मिक निधन हो गया था, तो उन्होंने करनाल को काफ़ी नाम पहुंचाने में काफ़ी योगदान दिया है। अब बात करते हैं करनाल में रैपिड मेट्रो आएगी। मैंने एक सेपरेट वीडियो डाली थी, पहले वीडियो मैं बताया था कि रैपिड मेट्रो पानीपत तक आनी थी, लेकिन सीएम सिटी होने के बावजूद खट्टर मुख्यमंत्री खट्टर साहब ने परमिशन ली और बोला कि करनाल में तीन स्टेशन रैपिड मेट्रो के बनाए जाएंगे, लेकिन उसके लिए फेज़ वन का काम जो सोनीपत के मुरथल तक कंप्लीट होगा, दूसरा काम पानीपत तक और उसके बाद करनाल तक जाएगा, तो इसमें समय लग जाएगा। लेकिन रैपिड मेट्रो दिल्ली तक यात्रियों के लिए सुगम एक घंटे में पहुंचाने का काम करेगी और एक शांति प्रिय करनाल को एरिया करनाल को गिना जाता है। करनाल में मुख्य रूप से क्या क्या है? करनाल में फेमस चीज़ों की बात करें तो K C mall, agro mall, sector बारह road, Shri Bhagwat Gita Dwar, super mall, cantonment church tower Karnal में प्रसिद्ध एरिया माने जाते हैं। इससे अलावा बात की जाए तो विक्टोरिया मुख्य रूप से बढ़ाते इतिहास में क्या क्या चीज़ें बनी। विक्टोरिया मॉल हॉल उन्नीसवीं शताब्दी में बना, चर्च टावर अठारह सौ छः में ब्रिटिशर्स ने बनाया, करनाल स्टेशन अठारह सौ बानवे में अंग्रेजों ने बनाया, Karnal lake, Noor Mahal hotel, Karnal fort Raja Gajpat Singh द्वारा बनवाया गया, कलंदर टॉम है, बाबर मस्जिद है, अटल पार्क करनाल, करनाल ताल, करनाल लेक करनाल और करनाल गोल्फ गोल्फ कोर्स प्रसिद्ध हैं, जिनमें काफ़ी लोग आते हैं। इसके अलावा एजुकेशन अब भी करनाल को माना जाता है। भविष्य में और भी ज़्यादा एजुकेशन की कई इंस्टीट्यूट करनाल की तरफ अपना रुख कर रहे हैं और करनाल में प्रॉपर्टी तक लेने का काम कर रहे हैं और भविष्य में करनाल में काफ़ी तरक्की आने वाली है। तो एजुकेशन अब में दिल्ली पब्लिक स्कूल जैसे national dairy research institute N D R I, Kendriya Vidyalaya, S T S S T Teresa convent Vidyalaya, Kalpana Chawla medical college, Pratap public school, Maharana Pratap agriculture university, Pandit Deendayal Upadhyay university of health science, Sainik school Kunjpura, Babu Moolchand Jain institute training institute, Dayal Singh college, Haryana institute of civil aviation H I C A और आई सी ए आर, ध्यान दीजिए I C A R central soil sanitary research institute भी करनाल में, जहाँ पर मिट्टी प्रशिक्षण का एक बड़ा संस्था करनाल में और, और मुख्य रूप से हॉर्टिकल्चर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भी करनाल में है। करनाल खुद की तरक्की आगे लिखता जा रहा है। Karnal master plan 2025 जो दिखाया गया वो इकतीस भी शिफ्ट हो सकता है, लेकिन उसमें काफ़ी डेवलपमेंट आने वाले। करनाल में फ्लैट, गुड़गांव की तर्ज पर फ्लैटों का एक बड़ा एरिया पूरा डेवलप होने वाला है। जगह जगह देखें करनाल में आप लोग मेरे आसपास में आप देख सकते हैं कैमरे को घुमाकर आप लोगों का खेत ही खेत दिखाई दे रहे होंगे। करनाल में कई जगह पर वर्तमान में ऐसे ही खेत हैं, लेकिन 2025 मास्टर प्लान जो आएगा उसमें करनाल में खेतों की जगह बड़े बड़े फ्लैट्स में शिफ्ट कर दी जाएगी और करनाल को एक नई डेवलपमेंट देने का काम ये एरिया करेंगे। अब करनाल में कुछ सेक्टरों के अंदर फ्लैट्स और कई बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जो भविष्य में अपने प्लान को और आगे भी बढ़ाने का काम कर सकते हैं, तो उनको बारीकी से सुनने का काम कीजिए। स्मार्ट होम्स करनाल एक काफ़ी बड़ी कंपनी जो गुड़गांव में भी इसकी कई ब्रांचेज हैं, सेक्टर बत्तीस के अंदर है। इसमें काफ़ी लोग रेजिडेंशियल के लिए अपने प्लॉट्स और फ्लैट्स खरीदने का काम कर रहे हैं। और बारीकी से सुने, आर एस रेजिडेंसी सेक्टर पैंतीस में, सिग्नेचर ग्लोबल सिटी सेक्टर उनतीस, एगिस थर्टी थ्री एवेन्यू सेक्टर तैंतीस में, सुविनिया पालम रेजिडेंसी सेक्टर पैंतीस, अंसल टावर करनाल सेक्टर छत्तीस, green park Nilokheri, R R G R रेस विलाज नीलोखेड़ी, रिद्धि सिद्धि एवेन्यू सेक्टर उनतीस करनाल में, अंसल सुशांत रॉयल्टी सेक्टर छत्तीस करनाल में, श्री महल लक्ष्मी स्वर्ण होम होम्स सेक्टर छत्तीस में, मनसा इंद्रप्रस्थ ग्रीन से और राज राज दरबार स्पेसिस सेक्टर पैंतीस, sunrise the premium floor sector पैंतीस में। ये तो मैंने बस एक नाम की छोटी सी सीरीज आप लोगों को बताई है। इससे अलावा भी अनेक प्रकार के ऐसे फ्लैट्स, अनेक प्रकार की ऐसी सुविधाएं जो करनाल में आने वाली हैं। करनाल में जीटी बेल्ट पर आप देखेंगे तो आप लोगों को होटल्स तो बहुत ज़्यादा दिखाई देंगे, लेकिन जीटी बेल्ट पर आप लोगों को तरक्की दिखाई देगी, लेकिन वो शहर के मुकाबले काफ़ी कम दिखाई देगी। तो जीटी बेल्ट के दोनों तरफ आपको बारीकी से बता दूँ, जीटी रोड काफ़ी पुराना रोड है, एन एच वन के नाम से जाना जाता है, काफ़ी भीड़ इस पर रहती है। भविष्य में इस रोड के साथ साथ भी आपको बहुमंजिला इमारतें खड़ी दिखें, गगनचुंबी इमारतें एक दूसरी से अटैच आपको खड़ी दिखेगी। यह मात्र पाँच से सात साल में होने वाला है। काफ़ी तरक्की करनाल में आने वाली है। दिल्ली चंडीगढ़ से लोग करनाल की ओर भी शिफ्ट कर रहे हैं और हरियाणा से भी काफ़ी लोग करनाल की ओर शिफ्ट कर रहे हैं। करनाल एक शांति प्रिय एरिया के रूप में करनाल को लोग देखने का काम कर रहे हैं। आप वीडियो में बने रहे और भी बारीकी से कुछ चीज़ें बताने का काम आप लोगों को करेंगे। मैंने बताया कि करनाल में किस तर्ज पर तरक्की आने वाली है। करनाल में तरक्की के लिए अनेक बहुमंजिला इमारत भविष्य में बनने वाली हैं। जो ज़मीन फ्लैट्स की बात की जाए तीन से चार करोड़ के रेट आठ से नौ करोड़ तक के हो जाएंगे। मेन रोड पर ज़मीन लोगों को बीस बीस करोड़ तक में नहीं मिल रही है जो मेन रोड पर ज़मीन। अंदर दुकानों की बात की जाए तो करनाल शहर के अंदर सेक्टरों के अंदर जो दुकानें हैं, पिछले दिनों जो दुकानें डेढ़ से दो करोड़ में मिल जाती थी वे आज के दिन चार से पाँच करोड़ में भी नहीं मिल रही। इसी प्रकार करनाल लगातार तरक्की पर बढ़ता जा रहा है। करनाल शहर सेम सिटी के होने के साथ साथ खुद को एक ऊंचे बुलंद पर ले जाने का काम कर रहा है। करनाल शहर गुड़गांव और मुख्य रूप से बात की जाए तो चंडीगढ़ की तर्ज पर भविष्य में एक काफ़ी डेवलप शहर होने वाला है और हरियाणा की स्वच्छता रैंकिंग में भी करनाल का काफ़ी नाम है। इसी तर्ज पर अब आप लोगों को karnal master plan का दो हज़ार इकतीस मैप समझाने का काम करें। वीडियो में अंत तक बने रहे और मैप को समझने का काम आप वीडियो के माध्यम से आप लोग करने का काम कीजिए। और अब आप लोग करनाल को मैप को समझने का काम कीजिए की, कीजिए। सबसे पहले आप लोग बारीकी से देखिए, ये जो आपको पॉइंट दिखाई दे रहा है ये पुराना करनाल शहर आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। आप सबसे पहले बारीकी से रोडों को समझने का काम करते हैं। दिल्ली साइड से आने वाला जीटी रोड आपको दिखाई दे रहा होगा। जीटी रोड आप लोगों को दिखाई दे देगा। वैसे साथ ही बाईपास जो बाहर की तरफ से करनाल में जाता है, ये इंद्री वाला रोड, यहाँ पर अम्बाड़ा वाला रोड, जीटी रोड भी जिसको बोलते हैं, जीटी रोड का बेल्ट आपको दिखाई दे रही है। पूरी जीटी रोड बेल्ट बाईपास की तर्ज पर आपको दिखाई दे रही है। पहले शहर के अंदर से जाती थी। इसके आगे आप देखेंगे तो आप लोगों को नीचे की साइड में असंध वाला रोड आपको दिखाई दे रहा होगा। यह असंध वाला रोड है। इससे आगे कैथल वाला रोड आपको दिखाई दे रहा होगा। इससे आगे बात करें तो पिया हुआ वाला रोड आपको दिखाई दे रहा होगा। ये पूरे रोड आपको बारीकी से दिखाई दे रहे होंगे। अब करनाल के आप यहाँ पर आएंगे तो आपको दिखाई दे रहा है करनाल फाइनल डेवलपमेंट प्लान। ये फाइनल प्लान है, ना कि ड्राफ्ट प्लान है। फाइनल का मतलब होता है कि प्लान पास हो चुका है और ये पास हुआ हुआ प्लान है। अब बारीकी से देखते हैं। सबसे पहले आप लोगों को एनडीआरआई का एरिया दिखाने का काम करेंगे। ये एनडीआरआई करनाल है जिसको काफ़ी लोग जानते हैं और ए, ये आईएआरआई करनाल है। ब-, इन लोग इनको बारीकी से देखें। यहाँ से करनाल रेलवे लाइन जाती है तो जो अम्बाड़ा से लेके दूसरी तरफ है दिल्ली साइड में चली जाती है। ये रेलवे लाइन आपको दिखाई दे रही होगी।
अब बात करते हैं कौन सा एरिया डेवलप हो चुका है। तो ये एरिया जो आपको दिख पैन में जहाँ से चला रहा हूँ, ये एरिया लगभग डेवलप हो चुका है। इस एरिया में कुछ जगह बची और इस रोड के ऊपर की तरफ़ का जो एरिया है वो डेवलप होने वाला है। पहले सबसे पहले उसी एरिया को समझाने का काम करेंगे और बाद में बताएँगे कहाँ पर क्या डेवलप होने वाला है। तो शुगर मिल साइड का एरिया ये आपको दिखाई। सबसे पहले जीटी रोड जीटी रोड से बढ़ते हैं, ये मधुबनवा का एरिया है जहाँ पर पुलिस मधुबन हरियाणा पुलिस का हेडक्वार्टर भी है, एचएपी हरियाणा पुलिस का हेडक्वार्टर है। इससे आगे मधुबन का ये एरिया आपको करनाल से बिल्कुल सटा जाएगा, पूरा एरिया सट जाएगा करनाल से बिल्कुल। अब मधुबन से ऊपर की साइड बढ़ते हैं तो आपको ये एक नहर या बदरो टाइप जो नाला होता है वो दिखाई दे रहा होगा। आप लोग इसके बारे में करनाल वासी ज़्यादा अच्छे अच्छे जानते होंगे। अब इसके और विलेज कुंजपुरा साइड का एरिया ये आपको दिखाई दे रहा है, विलेज कम्बोपुरा आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर 620 से लेकर 630 नंबर दिया गया है, जो पब्लिक सेमी यूजेज के लिए, जिसमें district office, law court, jail and medical facilities के लिए इस एरिया को रखा गया है। इससे आगे आप बात की जाए 230 नंबर यहाँ पर रखा गया है वेयर हाउसिंग एंड स्टोरेज के लिए इस नाले या नहर के पास और मैन जीटी रोड के पास इस एरिया को बीच में रखा गया है। ये जीटी रोड और नाले जो कि शुगर मिल साइड में नाला पड़ता है, इनके बीच का आपको समझाने का हम काम कर रहे हैं। इससे आगे बात की जाए तो यहाँ पर सौ नंबर जो येलो नक्शा, कलर्ड नक्शा, उसमें आपको समझ आएगा ये सौ नंबर येलो में दिखाई दे रहा है। तो ये जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है ये रेजिडेंशियल पर्पज के लिए सौ नंबर एरिया आगे तक रखा गया है। इससे आगे बात की जाए तो यहाँ पर 730 नंबर इस एरिया में रखा गया है। 730 नंबर की बात की जाए तो अदर यूजेज के लिए इस एरिया को कभी यूज किया जा सकता है। आगे शुगर मिल आपको दिखाई दे रही है, जो मेरठ वाले रोड पर शुगर मिल पड़ती है। शुगर मिल के बिल्कुल साथ में कैनल कॉलोनी यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। यहाँ पर 210 नंबर शुगर मिल के साइड में आपको दिखाई दे रहा है। 210 नंबर की बात की जाए तो रिटेल ट्रेड के लिए इस एरिया को स्पेशल रूप से करनाल में रखा गया है। विलेज शेखुपुर आपको दिखाई दे रहा है और विलेज बात की जाए तो सोहाना आपको दिखाई दे रहा है, विलेज रसूलपुर, विलेज खेड़का, विलेज छपरा आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर 830 नंबर रखा गया है। 830 नंबर की बात करें तो लैंड अंडर स्टेपल क्रॉप्स के लिए इस पूरे एरिए को रखा गया है। करनाल में भविष्य में जैसे बात की जाए तो एयरपोर्ट जैसी सुविधाएं भी आ, आ सकती हैं, जिनके ऊपर काफ़ी तेज़ी से काम चल रहा है। वर्तमान में एक हेली हेली स्ट्रिप होती है, स्ट्रिप से अलग करनाल में कुछ नहीं है, लेकिन बड़ा एयरपोर्ट भी करनाल में आ सकता है। अब बात करें तो करनाल में विलेज कलवाहेड़ी यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। कलवाहेड़ी के साइड में Karnal avian aviation strip club strip air strip जो चार सौ चालीस है, आपको पूरी एयर स्ट्रिप दिखाई दे रही होगी। ये ये बात करें तो कुंजपुरा कुनपुरा वाले रोड पर आपको दिखाई दे रहे होंगे, ये करनाल से कुनपुरा रोड है। एडिशनल कंट्रोल एरिया आईवी है, ये ये आईवी का एरिया है। विलेज दानिलपुर आपको ये दिखाई दे रहा होगा। इससे आगे बढ़ते हैं नीचे की तरफ अगर अब आते हैं, यहाँ पर विलेज तपराना 440 वाट की ये ये आपको करंट लाइन, बिजली लाइन दिखाई दे रही होगी। इससे नीचे village Kailash, village Tikri, village Tikri Majra, village सलारू आपको दिखाई दे रहा होगा। इनसे अगर बाईपास से अंदर की तरफ बढ़ते, क्योंकि ये बाईपास कौन सा, ये जीटी रोड आपको ये दिखाई दे रहा है, जीटी रोड और ये दूसरे वाला बाईपास आपको दिखाई दे रहा है। इनके मध्य से आगे की तरफ बढ़ते तो विलेज बड़दी आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर सौ नंबर रेजिडेंशियल के लिए और इससे ऊपर की तरफ 620 नंबर की बात करें तो 620 नंबर है एजुकेशनल कल्चरल रिलीजियस इंस्टीट्यूट के लिए यहाँ पर रखा गया है। ये एनडीआरआई के और इसके बीच का एरिया आपको दिखाई दे रहा है, आईएआरआई के बीच का एरिया दिखाई दे रहा है। अब इससे आगे की तरफ बढ़ते हैं, पूरा करनाल शहर में सौ number yellow number colour map आप मांग सकते हैं, कलर मैप आपको देंगे तो आपको अच्छे समझ आ जाएगा। यहाँ पर सौ नंबर रेजिडेंशियल के लिए ये सेक्टर्स का एरिया आपको दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं अवतार नगर, ये अवतार नगर आपको दिखाई दे रहा है सौ नंबर रेजिडेंशियल के लिए। इसके साइड में इंदिरा चक्रवर्ती लीपर्स कॉलोनी आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। ये 830 नंबर और 890 नंबर यहाँ पर दिया है। 830 नंबर की बात करें लैंड अंडर स्टेपल क्रॉप्स और 890 नंबर डेयरी फार्मिंग के लिए इस एरिया को रखा गया है। अब इससे आगे बढ़ते हैं, विलेज बाजिदा जटान, ये आपको गांव दिख रहा है। विलेज मदनपुर भी यहीं पर दिखाई दे रहा है। आठ सौ, आठ सौ अस्सी नंबर यहाँ पर आपको शो हो रहा है। 880 नंबर की बात करें तो लैंड अंडर वाटर के लिए इस लैंड को रखा गया है और इससे अलग 710 से 730 नंबर दिया गया है। 710 ओपन स्पेस गार्डन के लिए, 720 पार्क्स के लिए और 730 अदर यूजेज के लिए इस एरिया को रखा गया है। इससे आगे एच ए पी के हेडक्वार्टर आपको दिख गए होंगे और ये एरिया आपने बारीकी से समझ रहा है काम किया। अब इसमें और चीज़ें बताने का काम करूँगा। 890 नंबर कई जगह पर जैसे यहाँ पर इन गाँव के दिया गया है तो 890 नंबर डेयरी फार्मिंग के लिए इस एरिया में परमिशन लेकर डेयरी फार्मिंग का काम चालू किया जा सकता है। अब ये पुराना शहर जो आपको करनाल का दिखाई दे, अब नीचे की तरफ आते हैं। नीचे की तरफ आपको कुछ गांव दिखाई दे रहे होंगे जिनमें विलेज खेड़ी नार, नारू विलेज, गोगीपुर विलेज, ये टू मुनक। अब बात की जाए विलेज पिंगी जागीर, विलेज चिराव, विलेज दादरपुर रोडान, village Himda, village Kamlapur, village Dabri, village Saidpur. ये आपको जो एरिया दिखाई दे रहा है यहाँ पर लगभग लगभग ये सारा मुख्य जैसे बात की जाए तो एग्रीकल्चर लैंड है, इसका और भी यूज किया जा सकता है। अब जरीका फार्म विलेज जरीका विलान, ये आपको जो एरिया दिखाई दे रहा है सी सी C S S R I का एरिया 620 नंबर यहाँ पर दिया गया है। 620 नंबर एजुकेशन इंस्टीट्यूट यहाँ पर ये आपको दिखाई दे रहा है। अब शहर की तरफ दोबारा बढ़ते हैं। ओल्ड टाउन जो आपको करनाल में दिखाई दे रहा है, ओल्ड टाउन के आसपास 100 नंबर, इसके अलावा ओल्ड टाउन में छः सौ तीस, यहाँ पर बात करें तो 210 से लेकर बात की जाए 270 नंबर तक यहाँ पर आपको ये दिखाई दे रहा है। ये इंडस्ट्रियल एरिया पूरा होने वाला है। इससे आगे 230 नंबर, 230 नंबर की बात की जाए तो 230 नंबर में वेयर हाउसिंग एंड स्टोरेज के लिए 230 नंबर रखा गया है। इससे अलावा 320 नंबर यहाँ पर, 320 नंबर यहाँ पर, 320 यहाँ पर, 320 और 320 ये लाइट इंडस्ट्री के लिए ये एरिया पुराने शहर के साथ में रखा गया और इसके साथ में विलेजपुर जट्टान गाँव आपको दिखाई दे रहा होगा।
इसके साथ में सौ नंबर कई जगह पर दिया है, सौ नंबर रेजिडेंशियल के लिए। मुख्य रूप से इस पूरे मैप में आपने देखा कि सौ नंबर रेजिडेंशियल के लिए मुख्य रूप से इस नक्शे के माध्यम से दिया गया है और आपको ये पूरा नक्शा दिखाई दिया। बारीकी से दो चार चीज़ और पॉइंट्स बता दूँ कि ये सबसे पहले इस पॉइंट पर ध्यान दीजिए, स्पेशल पॉइंट यहाँ पर लीजेंड के रूप में दिया गया है, सीरियल नंबर एंड दस पॉइंट्स दिए गए हैं। Classification land reservation of the road, साठ मीटर वाइड रोड विद तीस मीटर ग्रीन बेल्ट यहाँ पर होने वाली है, पैंतालीस मीटर तीस मीटर ग्रीन बेल्ट होने वाली है, बाईपास के साथ सौ मीटर ग्रीन बेल्ट, पिचहत्तर मीटर ईस्टर्न पेरिफेरल रोड के साथ, एग्जिटिंग नेशनल हाईवे के साथ पचास metre green belt, national highway number one के साथ तीस मीटर, एग्जिटिंग रोड विद तीस metre green belt both side, तीस मीटर वाइड रोड, तीस metre wide exiting sector road, पैंतालीस मीटर वाइड सेक्टर रोड इसके साथ में ये पूरा बेल्ट होने वाली है। अब बात करते हैं यहाँ पर सेक्टर कहाँ कहाँ आएंगे, तो रेजिडेंशियल के लिए सौ नंबर जैसे बाहरी इलाकों में कई जगह पर जैसे दिए गए हैं सौ नंबर आपको जो रेजिडेंशियल के लिए मैंने बताए हैं, इन एरियाज़ में रेजिडेंशियल के लिए फ्लैट्स भी आ सकते हैं और रेजिडेंशियल के लिए कई अन्य प्रकार की सुविधाएं भी आ सकती हैं। रेजिडेंशियल के लिए यहाँ बड़ी बड़ी अथॉरिटियाँ जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ वे भी ज़मीन खरीदने का काम करें, फ्लैट्स के रूप में बनाकर लोगों को बेचने का काम करें। मैंने मैंने वीडियो की शुरुआत में भी कई प्रकार की बड़ी बड़ी नामी कंपनियों के नाम बताए हैं, तो वे कंपनियाँ भी इन एरिया में है और भविष्य में और ज़्यादा इन्वेस्ट करके करनाल में अपना एक अच्छा हब भी बना सकते हैं। करनाल एक शांतिप्रिय होने के साथ, एरिया होने के साथ साथ सीएम सिटी होने के साथ साथ काफ़ी मशहूर एरिया हो गया है। और ये पूरा मास्टर प्लान आप देख सकते हैं कितना भरा भरा मास्टर प्लान आपको दिखाई दे रहा है। इसमें स्पेशल बारीकी से बता दूँ और क्या कहने वाला है, तो आप अब इस पॉइंट पर ध्यान दे, देंगे तो आपको दिखाई देगा यहाँ पर आने वाला है जैसे लैंड पर्पज के लिए रेजिडेंशियल सेक्टर, रेजिडेंशियल मतलब करनाल में रेजिडेंशियल जो एरिया लिख रखा है पूरा रेजिडेंशियल सेक्टर के लिए लिख रखा है। इससे अलावा दो सौ दस नंबर रिटेल ट्रेड, दो सौ बीस wholesale trade, grain and vegetable mandis, दो सौ तीस वेयर हाउसिंग एंड स्टोरेज, दो सौ चालीस office bank including government office, दो सौ पचास restaurant hotel and transport boarding houses, दो सौ साठ number cinema and other places, दो सौ सत्तर नंबर प्रोफेशनल एस्टिमेट्स, दो सौ अस्सी नंबर कंट्रोल डिपो, दो तीन सौ number industrial service industry, light industry, extensive industry, transport communication, rail yard station, seeding road transport, air strip, air station, चार सौ पचास number telegraph office, telephone exchanges, दो पाँच सौ number public utility water installation treatment plant, पाँच सौ बीस ड्रेनेज एंड सैनिटरी इंस्टीट्यूट, पाँच सौ चालीस नंबर गैस इंस्टॉलेशन वर्क, पाँच सौ तीस number electric water plant sub station, पाँच सौ पचास सॉलिड वेस्ट मटेरियल, छः सौ दस number government administration secretariat law institute, छः सौ बीस नंबर एजुकेशनल रिलीजियस इंस्टीट्यूट, छः सौ तीस number medical health institute, open spaces के लिए सात सौ नंबर, सात सौ दस नंबर स्पोर्ट्स ग्राउंड स्टेडियम के लिए, सात सौ बीस नंबर जहाँ नक्शे मिले आपको पार्क्स के लिए, सात सौ तीस अदर यूजेज के लिए, सात सौ चालीस सिनेमा सेमेंट्रीज के लिए, सात सौ पचास नंबर फ्यूल फिलिंग के लिए, सात सौ साठ नंबर वाटर बॉडीज लेक्स के लिए। एग्रीकल्चर लैंड में भी स्पेशल जोन बनाए गए, आठ सौ दस नंबर मार्केट गार्डन, आठ सौ बीस ऑर्चर्ड एंड नर्सरीज, आठ सौ तीस लैंड अंडर स्टेपल क्रॉप्स, आठ सौ चालीस ग्रेजिंग एंड लैंड पेस्चर्स, आठ सौ पचास फॉरेस्ट लैंड, आठ सौ साठ Marshy land आठ सौ सत्तर बैरन लैंड आठ सौ अस्सी लैंड अंडर वाटर आठ सौ नब्बे डेयरी फार्मिंग नौ सौ number non comfortable use existing industry building with agriculture land and आठ नौ सौ बीस number existing industry public semi use building within residential commercial industrial zone E T C हज़ार number special zone sector number space sector density के लिए इस पूरा एरिया को बनाया गया है। अब किन गाँवों की ज़मीन जाने वाली है सुनिए, जो बाहरी गांव मैंने बताए या आपको नक्शे में मैंने बाहरी जो गांव बताए थे, इन गांवों के खेतों की ज़मीन इस एरिया में रेजिडेंशियल जोन में सरकार द्वारा जल्द ली जा सकती है और काफ़ी ज़्यादा महंगे रेटों पर ली जा सकती है। इस एरिया में रेट करोड़ों में हो चुके हैं। सरकार जब भी लेगी तो जैसे प्राइवेट बिल्डरों को सरकार देती तो करोड़ों में ही ज़मीन लोगों की जाने वाली है। तो इस वीडियो में बारीकी से आपने karnal master plan 2025 को समझने का काम किया। इसी के साथ आप लोगों से विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।